Hello everyone, welcome to genique JE Study. कैसे हैं आप सभी लोग? आप सभी को मेरा ढेर सारा प्यार। और स्टार्ट करते हैं अब। लास्ट टाइम हमने डिस्कस किया था इंक्लूडेड एंगल के बारे में, और आज का जो हमारा टॉपिक है, आज का जो हमारा सेशन है वो है regarding magnetic declination. Magnetic declination के बारे में हम जानेंगे क्या होता है, उसके बाद हम पढ़ेंगे लोकल अट्रैक्शन क्या होता है। इन सभी चीज़ों पर हम डिटेल डिस्कशन आज करने वाले हैं। लेकिन उन सभी डिस्कशन को स्टार्ट करने से पहले मुझे उम्मीद है, मैं ये उम्मीद करता हूँ, ये आशा करता हूँ कि आप सभी अपने इस चैनल genique JE Study पर आ चुके होंगे और फटाफट इस सेशन को सब जगह शेयर कर दो। सबसे पहला काम, पहले सबसे पहले आप सेशन को शेयर कर दीजिए और टेलीग्राम चैनल को सब इंस्टॉल करना मत भूलना, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना मत भूलना, क्योंकि सारी इंपॉर्टेंट अपडेट्स, सारी इंफॉर्मेशन जो भी रिगार्डिंग डाउट सेशन है, क्वेरीज है, क्वेश्चंस है, लेटेस्ट अपडेट्स है, नोटिफिकेशंस है, जो भी मेरी प्लानिंग है, जो भी मेरे दिमाग में चलेगा, वो सारी चीज़ें मैं आपके टेलीग्राम चैनल पर शेयर करूंगा। ठीक है, तो फटाफट चलिए टेलीग्राम चैनल को आप सभी लोग ज्वाइन कर लीजिएगा। और अब चलिए, आप टाइम लॉस किए हुए बिना स्टार्ट करते हैं और आज का इस टॉपिक स्टार्ट करते हैं, that is magnetic declination. Okay, तो फटाफट जो है magnetic declination पे आ जाते हैं अपन लोग। Magnetic declination, okay, magnetic magnetic declination, ठीक है, इसको थोड़ा सा बहुत जो है, ठीक है, magnetic declination, okay, magnetic declination क्या होता है? Magnetic declination, magnetic declination पे अगर बात करें अपन लोग, ठीक है, तो magnetic declination एक्चुअली ऐसा देखा गया है कि जो हमारा मैग्नेटिक नॉर्थ है, यानी जो मैग्नेटिक मेरिडियन है, वो जो है ट्रू नॉर्थ से जो हमारा जियोग्राफिक मेरिडियन है उससे मैच नहीं करता, उससे मैच नहीं करता, उससे मेल नहीं खाता, पट्टी नहीं लगता है उससे, ठीक है, तो वो दूर दूर इधर उधर भागता रहता है जो है, ठीक है, तो उससे मैच नहीं करता, उससे मेल नहीं खाता है। जैसे अब ये आपका हो गया मैग्नेटिक नहीं, जियोग्राफिक नॉर्थ, ट्रू मेरिडियन, ठीक है, जिसे को जियोग्राफिक मेरिडियन भी अपन लोग बोल सकते हैं, ठीक है। अब जो हमारा मैग्नेटिक नॉर्थ है यानी मैग्नेटिक मेरिडियन, ये कभी इसके इधर भाग जाता है, कभी इधर भाग जाता है, ठीक है, जिधर मर्जी आता है उधर भाग जाता है ये, तो कभी ईस्टवर्ड की तरफ भाग जाता है, ये अपन का ईस्टवर्ड हो गया ना, ठीक है। और ये जो है इसको जब ये ट्रू मेरिडियन से दाहिनी तरफ और जो है ईस्टवर्ड डायरेक्शन में मूव करता है तब इसको हम बोल, तब इसका साइन हम लोग पॉजिटिव लेते हैं। क्या लेते हैं? पॉजिटिव डेक्लाइनेशन बोलते हैं इसको। क्या बोलते हैं अपन लोग? पॉजिटिव डेक्लाइनेशन। लेकिन ज़रूरी तो है नहीं, जैसे कि मैंने बताया डोलता रहता है इधर उधर, तो अभी ये इधर डोल गया, ठीक है, अब ये इधर आ गया, तो इस ये जो है इसको वेस्ट, वेस्ट डायरेक्शन में आ गया ना ये, अभी ये वेस्ट की तरफ आ गया, ये इधर वेस्ट है, इधर ईस्ट है, इधर नॉर्थ है, इधर, ठीक है। तो अब जब वेस्ट साइड में आ गया तो इसका साइन अपन लोग क्या लेंगे? नेगेटिव लेंगे। क्या लेंगे डियर? नेगेटिव लेंगे, ठीक है। तो ये क्या है कि जो हमारा ट्रू मेरिडियन से जितना ये जितना एंगल हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल, यहाँ सब कुछ हॉरिजॉन्टल है डियर, कुछ वर्टिकल नहीं लेना है आपको, ठीक है। हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में दैट इज हॉरिजॉन्टल। मान लिया ये अल्फा बना रहा है, मान लिया ये बीटा बना रहा है, ये हॉरिजॉन्टल एंगल में लिख दे रहा हूं ताकि आप कंफ्यूज ना हो, ठीक है ना। हॉरिजॉन्टल एंगल, हॉरिजॉन्टल एंगल, ठीक है। ये बीटा डियर, इस ये भी हॉरिजॉन्टल ही है, वर्टिकल में मत चले जाना, ठीक है। हॉरिजॉन्टल एंगल, ओके ना, ठीक है, हॉरिजॉन्टल एंगल, ओके, पॉजिटिव और नेगेटिव जो है, ठीक है। इसको चलिए मैं चलिए एस तो लिखा ही है, कोई दिक्कत नहीं है। तो अब ये जो है आपका जिस डायरेक्शन में राइट हैंड साइड पे गया तो अब इसको, इसका साइन अपन को पॉजिटिव लेना है, इसको ईस्ट जो है हमेशा डेक्लाइनेशन के साइन पॉजिटिव लेना है जो है, ठीक है। इसको आ, पूर्वी डेक्लाइनेशन बोलते हैं, और लेफ्ट साइड में आएगा तो इसको पश्चिम, पश्चिमी डेक्लाइनेशन बोलेंगे, पश्चिमी दिक्पात बोलेंगे। इसका साइन अपन को नेगेटिव लेना है, इसका पॉजिटिव लेना है, ठीक है ना। इतना क्लियर है, इज दैट क्लियर? अब ये जो magnetic declination है डियर, इसका जो रीजन, इसका जो रीजन है, इसका जो रीजन है, है ना, इसका जो रीजन है डियर, वो रीजन बताया जाता है कि भाई आप दिशाओं में भिन्नता, जो मैग्नेटिक जो रेखाएं, ठीक है, जो रेखाएं जो है जो लगती हैं, जो चुंबकीय बल रेखाएं हैं, उनकी दिशा में भिन्नता बताया जाता है इसका रीजन, ठीक है। इसका रीजन चुंबकीय बल रेखाओं की दिशा में भिन्नता बताया जाता है। तो इस वजह से जो है ऐसा माना जाता है कि ये भाई मूव करता रहता है, ठीक है। ट्रू मेरिडियन तो कांस्टेंट है, वो फिक्स है, ठीक है।
तो अब जो है इसको जो ये magnetic declination है ये एक ही जगह पर सेम टाइम, ठीक है, एक ही प्लेस पर सेम प्लेसेस पर, ठीक है, सेम प्लेस पर जो है डिफरेंट डिफरेंट टाइम में चेंज हो जाता है जो है, इसलिए इसका वैल्यू जानना बहुत ज़रूरी होता है, magnetic declination का वैल्यू जानना बहुत ज़रूरी होता है, because जो भी जितने भी परमानेंट surveying वर्क है ना, जो भी मतलब भूकर संबंधी सर्वेक्षण, परमानेंट सर्वेक्षण है, हाई प्रिसाइज surveying वर्क है, वहाँ सब पर जहाँ पर हम ट्रू मेरिडियन लेते हैं जियोग्राफिक मेरिडियन के रिस्पेक्ट में, ट्रू मेरिडियन जियोग्राफिक मेरिडियन के रिस्पेक्ट में ही सर्वेक्षण कार्य किए जाते हैं। हाँ, लेकिन ट्रू, अ, मैग्नेटिक मेरिडियन का डेक्लाइनेशन दिक्पात जरूर मेंशन किया था उस समय वहाँ की डेट, इसीलिए सर्वे वहाँ पर सर्वेक्षण का साइट क्या है, किस जगह सर्वेक्षण किया गया, सर्वेक्षण का डेट किस डेट में किस टाइम में सर्वेक्षण किया गया और क्या दिक्पात था वहाँ पर, magnetic declination क्या था, ये सारी इंफॉर्मेशन वहाँ पर मैप पर रिप्रेजेंट की जाती है, क्योंकि हमें पता है कि भाई कुछ टाइम के बाद वो चेंज हो जाना है, ठीक है, तो इसलिए जो है वो चेंज होता रहता है। इसलिए जो भी हमारे परमानेंट surveying वर्क हैं, जो परमानेंट हमारे मैप हैं, उन पर जो है डिक्लाइनेशन का आपको डिटेल भी मिलेगा कि डिक्लाइनेशन उस टाइम क्या था, किस जगह पर किस टाइम किस ड्यूरेशन में किया गया था, ठीक है, क्या साइट थी वहां पर, कौन सर्वेयर था, पूरा मतलब डिटेल्ड इंफॉर्मेशन आपको मतलब मिल जाएगा जो भी अपने परमानेंट surveying मैप्स हैं, ठीक है। तो वहां पर आपको मिल जाएगा परमानेंट surveying मैप्स में, परमानेंट कंपास surveying मैप्स में। <clears throat> और ये डिक्लाइनेशन जो है टाइम टू टाइम जैसा कि वेरी करता रहता है। दूसरी बात ये है कि जो भी आपके हाई प्रिसाइज वर्क है वहां पे ट्रू मेरिडियन के रिस्पेक्ट में ही जो है सर्वेक्षण किए जाते हैं। ये डिक्लाइनेशन का मान जो है काफी ज्यादा हो जाता है, तो इसी को बोलते हैं वेरिएशन इन डिक्लाइनेशन। तो इसी में एक टॉपिक का खट से जनरेट हो गया डियर, जिसे बोलते हैं वेरिएशन इन magnetic declination. क्या बोलते हैं डियर? वेरिएशन। अभी इसमें बदलाव होता रहता है ना, ये भी नहीं कि मतलब एक जगह, मतलब मान लो अगर डिफरेंस क्रिएट हो भी गया तो ये भी नहीं कि मतलब अब ये हमेशा ही रहेगा, कभी ये इधर भागेगा, कभी इधर भागेगा, कभी इधर भागेगा, कभी इधर भागेगा, कभी घूम के इधर आ जाएगा, तो इसका कोई भरोसा नहीं है। तो इसलिए जो है हमें इसको जो है वेरिएशन इसका फाइंड आउट करना पड़ता है, variation in magnetic declination, in magnetic declination है ना, magnetic declination, magnetic declination, ठीक है ना, ओके। तो ये अपन का हो गया जो है वेरिएशन इन magnetic declination. अब हम लोग फाइंड करते हैं <clears throat> वेरिएशन जो होता है इसमें ये दो तरह से होता है, एक रेगुलर है ना, एक रेगुलर वेरिएशन और दूसरे को बोलते हैं इरेगुलर वेरिएशन, ठीक है। फर्स्ट है डियर जिसे बोलते हैं रेगुलर, रेगुलर, रेगुलर वेरिएशन, ठीक है ना, regular variation. And second is dear, second is irregular variation. क्या है डियर? इरेगुलर वेरिएशन, है ना, इरेगुलर वेरिएशन। अभी देखो क्या करना है अपन को। रेगुलर वेरिएशन में भी तीन है डियर, रेगुलर वेरिएशन में भी तीन है। एक डेली जिसे डायर्नल भी बोलते हैं, डेली, डेली और डायर्नल, ठीक है, वेरिएशन। अभी दूसरे को अपन लोग क्या बोलते हैं, डेली और डायर्नल के बाद annual, annual dear, annual variation, okay, annual variation, annual variation, ठीक है ना। और लास्ट डियर थर्ड जो है वो है secular, secular, secular variation, okay ना, secular variation, okay, that is three, that is two, that is one, okay. अब डियर आपको मैं बता दूं कि ये जो अब आ गए, ठीक है, अब सही है। तो जो ये डेली और डायर्नल वेरिएशन होते हैं और जो एनुअल वेरिएशन होते हैं, मतलब डेली का मतलब हुआ डियर कि एक डेली होने वाले चौबीस घंटे में जो वेरिएशन होता है magnetic declination में, मतलब जैसे मान लीजिए कि अभी ये आपका ट्रू मेरिडियन था नॉर्थ टीएम, अभी हमारा मैग्नेटिक यहाँ था, अभी ये थोड़ी देर बाद यहाँ आ गया, ये magnetic meridian, this is magnetic meridian, तो ये जो डिफरेंस आया, ठीक है, थीटा, ये एक दिन में चौबीस घंटे में होने वाला जो वेरिएशन है, ठीक है, उसे डेली या डायर्नल वेरिएशन बोलते हैं। और सेकंड आपका जो एनुअल वेरिएशन, वार्षिक विचरण जिसे बोलते हैं, वार्षिक, अ, दिक्पात जिसे बोलते हैं डियर, ठीक है, वार्षिक वाले को अपन क्या बोलेंगे, ये इसकी जो वैल्यू होती है डियर एक मिनट से दस मिनट तक होती है, ठीक है, इसमें जो वेरिएशन होता है एक मिनट से दस मिनट तक का वेरिएशन हो जाता है, ठीक है। अब सेक्युलर वेरिएशन का मान पर्याप्त देखा गया है डियर दस डिग्री से लेकर के तीस डिग्री तक। सेक्युलर बहुत दीर्घकालिक होते हैं, बहुत लॉन्ग ड्यूरेशन में होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो आता है इरेगुलर वेरिएशन। इरेगुलर वेरिएशन क्या है कि ये ड्यू टू स्टॉर्म, ये जो है डियर ये due to storm, due to magnetic storm, ठीक है, ड्यू टू मैग्नेटिक स्टॉर्म, चुंबकीय तूफान, मैग्नेटिक स्टॉर्म, ठीक है, ज्वालामुखी के फटने से, सन स्पॉट से, सन स्पॉट्स, सन स्पॉट्स, ठीक है, ज्वालामुखी वगैरह के फटने से, ज्वालामुखी एक्सेट्रा, ठीक है, इन सब के फटने से आता है। इसका जो मान आपको मिलेगा डियर वो दो डिग्री से तीन डिग्री तक मिल जाएगा, ठीक है। तो ठीक है इतना। ये तीन होते हैं आपके। इवन यहां तक देखा गया, दीर्घकालिक का मान इतना देखा गया कि पेरिस में 1680 में, ठीक है, इन पेरिस, इन पेरिस 1680, 1680 में जो डिक्लाइनेशन था डियर वो 11 डिग्री ईस्ट था। अभी यही चीज ना 1820 में same time same, same destination, ये जो है 22 डिग्री वेस्ट चला गया भाई, इतना खतरनाक, सोच लीजिए, मतलब ईस्ट से वेस्ट में डायरेक्ट चला गया, इतना डिफरेंस आ गया। तो अब आप कैसे विश्वास कर सकते हो मैग्नेटिक मेरिडियन पर, ठीक है, इतना ये चेंज हो गया। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है डियर magnetic declination आपका। इसी क्रम में कुछ टर्म्स टर्मिनोलॉजी और आती है जो कि वेरी इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसे अपन लोग बोलते हैं, पहला आता है डियर जिसे बोलते हैं एगोनिक लाइन। क्या बोलते हैं? Agonic line. Agonic line, agonic line क्या होता है ना कि एगोनिक लाइन उसे बोलते हैं शून्य दिक्पात वाले बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा को, इमेजिनरी लाइन भी हो सकती है, ठीक है। जैसे मान लीजिए <clears throat> ये हमारा जो है, सॉरी एगोनिक, ओ चेंज कर दिया, सॉरी, ठीक है। तो एगोनिक लाइन शून्य दिक्पात वाले बिंदुओं, जो शून्य दिक्पात वाले क्षेत्र में स्थान है, उनको मिलाने वाली काल्पनिक रेखा को एगोनिक लाइन बोलते हैं। और ये अभी इंफॉर्मेशन के अकॉर्डिंग मैचिगन, मैचिगन, ठीक है, Indiana, Indiana and Southern Carolina, and Southern, Southern Carolina, ठीक है, ये सब जगहों से पास हो रही है, ठीक है। इस टाइम ये जो है मैचिगन, इंडिया, साउदर्न कैरोलिना, इन सब जगहों से पास हो रही है। इसी क्रम में डियर आता है और नेक्स्ट जिसकी मैं बात कर रहा हूं उसे बोलते हैं डियर जो है नेक्स्ट जो आता है उसे बोलते हैं आइसोगोनिक लाइन। क्या बोलते हैं डियर? आइसोगोनिक, आइसोगोनिक लाइन, ठीक है ना, आइसोगोनिक लाइन। अभी आइसोगोनिक लाइन क्या है ना, आइसोगोनिक लाइन सेम डेक्लाइनेशन वाले पॉइंट्स को मिलाने वाली, same declination, same declination वाले पॉइंट्स को मिलाने वाली, ठीक है ना, सेम डेक्लाइनेशन वाले पॉइंट्स को मिलाने वाली जो रेखा होती है उससे आइसोगोनिक लाइन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Isogonic line is the line to join the same declination of points, ठीक है, पॉइंट्स ऑफ सेम डेक्लाइनेशन। तो ये आपका आ जाता है magnetic declination पर जो है क्वेश्चंस पुटअप होते हैं। magnetic declination अभी सारी इसकी जो है आपको चीज़ें पता कर चल गई, बहुत डिफरेंट है, बहुत चेंज हो जाता है, मैग्नेटिक नॉर्थ ट्रू मेरिडियन से डिस्टर्ब हो जाता है, ठीक है। तो ये अपना प्लेस चेंज कर देता है, इनके बीच जो क्षैतिज कोण बन जाता है मैग्नेटिक मेरिडियन और ट्रू मेरिडियन यानी ज्योग्राफिक मेरिडियन के बीच में, उसी को बोलते हैं अपन लोग क्या, magnetic declination, ठीक है। अब इसी क्रम में डियर, इसी क्रम में एक टर्मिनोलॉजी, एक फॉर्मूला क्रिएट हो जाता है, जिसे अपन लोग बोलते हैं क्या, ट्रू मेरिडियन। अभी देखो ट्रू बियरिंग, ठीक है। तो अब ये बताओ मुझे आप, जैसे कि मान लीजिए ये हमारा नॉर्थ था, ठीक है, ये ट्रू मेरिडियन का नॉर्थ था, नॉर्थ ऑफ ट्रू मेरिडियन, ठीक है ना। अब जो है ये हो गया हम लोगों का क्या नाम है, नॉर्थ ये भी है बट मैग्नेटिक मेरिडियन है, ठीक है। अभी हमारी कोई सर्वेक्षण रेखा हो गई, ये अपन की कोई सर्वेक्षण रेखा, चलो भाई मान लेते हैं ये अपन की कोई सर्वेक्षण रेखा हो गई, ठीक, ओ ए। अब देखिए यहाँ पर अगर इसका सर्वेक्षण रेखा का ट्रू बेयरिंग निकालेंगे हम लोग, सर्वेक्षण रेखा का ट्रू बेयरिंग निकालेंगे तो यहाँ से यहाँ तक मेजर करेंगे, अल्फा मान लेते हैं इसको, और मैग्नेटिक ट्रू बियरिंग मेजर करेंगे तो ट्रू बियरिंग क्या होता है कि सर्वेक्षण रेखा का मैग्नेटिक मेरिडियन के साथ बनाया गया कोण, यहाँ पर जो कि अल्फा हम मेजर कर रहे हैं, और बैक और जो है मैग्नेटिक बियरिंग अगर मेजर करें डियर हम लोग, ठीक है, मैग्नेटिक बियरिंग अगर मेजर करें हम लोग, तब देखिए क्या होगा। इसको मैं अगर बीटा मान लूं, ठीक है, इसको मैं अगर बीटा मान लूं तब ये क्या हो जाएगा, ठीक है, ये आपका मैग्नेटिक बियरिंग हो जाएगा, मैग्नेटिक बियरिंग हो जाएगा, ठीक है ना, ठीक है, ये आपका मैग्नेटिक बियरिंग हो जाएगा। तो अब यहां पर देखिए मैग्नेटिक बियरिंग और ट्रू बियरिंग, दूसरा केस देखिए, अब यहां से अगर आपको ट्रू बेयरिंग निकालना है, यहां से ट्रू बेयरिंग निकालना है, यहां से मान लीजिए भाई ट्रू बेयरिंग अपन को निकालना है, तो इसको हम क्या ले सकते हैं, मैग, ट्रू बेयरिंग को मैग्नेटिक बेयरिंग में, ये इन दोनों के बीच का जो अंतर है ये क्या है, डेक्लाइनेशन है। इसको अगर मैं थीटा बोल दूं तो ये अपन का क्या है, डेक्लाइनेशन declination. Declination का मतलब जो है जनरली declination, declination का मतलब वही magnetic declination ही होता है। अगर आपसे केवल डेक्लाइनेशन बोला तो आप समझ जाइए कि magnetic declination ही है वो, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखिए ट्रू बेयरिंग अगर हमें फाइंड करना है डियर, तो मैग्नेटिक बेयरिंग में देखिए डेक्लाइनेशन प्लस हो जा रहा है, magnetic bearing plus declination हो रहा है कि नहीं, प्लस डेक्लाइनेशन, ठीक है ना, इतना क्लियर है। अच्छा अभी आगे आइए, और अभी एक इसमें टर्मिनोलॉजी बाकी है अभी, ठीक है। दूसरा क्या है कि <clears throat> जैसे मान लीजिए ये अपन का नॉर्थ है ट्रू मेरिडियन, ठीक है, नॉर्थ है ट्रू मेरिडियन डियर, और ये जो है हम लोगों का मैग्नेटिक मेरिडियन हो गया, ये नॉर्थ हो गया मैग्नेटिक मेरिडियन। अभी अपन की सर्वेक्षण रेखा इधर है, ठीक, ओ ए, ओ ए। अब यहाँ पे देखो डियर, अगर इसका ट्रू मेरिडियन, ट्रू बेयरिंग का बात करें तो ट्रू बेयरिंग इतना आएगा, और अगर मैग्नेटिक बेयरिंग का बात करें तो इतना आएगा, ठीक है, बीटा, और इनके बीच जो डेक्लाइनेशन है डियर वो थीटा। तो यहाँ पर देखिए डेक्लाइनेशन ऐड करना पड़ रहा था, लेकिन अगर यहाँ पर हम लोग मैग्नेटिक बेयरिंग निकालें, true bearing, sorry true bearing अगर यहाँ पर हम लोग निकालें डियर, तो ट्रू बेयरिंग यहाँ पर क्या हो जाएगा, ट्रू बेयरिंग अपन लोग लिख सकते हैं जो है magnetic bearing plus declination, sorry true bearing क्या हो जाएगा, <clears throat> मैग्नेटिक बेयरिंग में से डेक्लाइनेशन माइनस करोगे, पूरे में से आप डेक्लाइनेशन माइनस करो तब आपको ट्रू बेयरिंग मिल जाएगा। तो ये यहाँ पर क्या फार्मूला बन गया अपन के पास, मैग्नेटिक बेयरिंग माइनस डेक्लाइनेशन। कुछ क्लियर हुआ डियर? देखिए यहाँ पर कुछ समझे आप, क्या डिफरेंस समझ में आया? मतलब कि ट्रू बेयरिंग फाइंड करने के लिए मैग्नेटिक बेयरिंग में डेक्लाइनेशन का मान प्लस भी करना सकता है, करना पड़ सकता है और माइनस भी करना पड़ सकता है। यानी ऑल ओवर अगर हम बाहु, अगर हम बात करें डियर तो हम लिख सकते हैं कि true bearing is equals to, true bearing is equals to magnetic bearing plus minus declination, ठीक है ना, प्लस माइनस डेक्लाइनेशन। क्लियर है इतना? This is the correct concept. अब इसके किसमें क्या है कि ट्रू जो भी आपके क्वेश्चंस हैं, जो भी प्रॉब्लम्स हैं, इस पे बेस्ड वो बहुत आसानी से आप कर सकते हैं। दोनों में से एक चीज़ पता हो आपको, मैग्नेटिक बेयरिंग, इन तीनों में से कोई भी दो चीज़ पता है, तीसरे अपने आप आप निकाल लो, कोई दिक्कत नहीं है। आपका ये डाउट क्लियर करने के लिए मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल भी ले लेता हूँ, ठीक है, छोटा सा एग्जाम्पल भी अपन ले लेते हैं, ठीक है, जिससे आपका डाउट क्लियर हो जाए। तो <clears throat> चलिए हम लोग बात करते हैं, एक छोटी सी प्रॉब्लम मैं ले लेता हूँ, ठीक है। Determine, determine the well determine the true bearing, determine the true bearing, the true bearing of a survey line, of a survey line, ठीक है, of a survey line AB on the basis of following data, on the basis of following data, following data, है ना। अभी फॉलोइंग डेटा के बेसिस पर हमें क्या करना है डियर, उसका हमें ट्रू बेयरिंग मेजर करना। तो कैसे करेंगे देखो, पहला base fore bearing of line A B या सर्वे लाइन ए बी बोल लिख देता हूँ ना, ज्यादा ठीक रहेगा। Survey line, survey line A B कितना है, कितना ले लिया जाए, चलो मैं लेता हूँ भाई इक्यासी डिग्री बीस मिनट, ठीक है, इक्यासी डिग्री बीस मिनट, ठीक। अभी इसमें क्या है ना, इसमें अब हम लोग जो हमें declination, declination is, declination is two degree east, ठीक, टू डिग्री। तो इसका सोल्यूशन चलिए हम लोग फाइंड कर लेते हैं ना फटाफट। तो आंसर क्या हो जाएगा, ट्रू बेयरिंग सॉल्व, सॉल्व, इसका सॉल्व मैं यहाँ लिख देता हूँ, ठीक। सॉल्व ए का सॉल्व क्या हो गया यहाँ पर डियर, ए का सॉल्व क्या हो जाएगा, ट्रू बेयरिंग, ट्रू बेयरिंग अपन लोग जानते हैं, क्या जानते हैं, true bearing is equal to magnetic bearing plus minus declination, ठीक है। अभी देखो यार क्या है ना कि प्लस साइन हमें कब लेना है, प्लस साइन हमें जब ईस्टवर्ड में, मैंने शुरू में ही बताया था, जब ईस्टवर्ड में रहेगा तो डिक्लाइनेशन का साइन हम प्लस लेते हैं, और अगर वेस्ट डायरेक्शन में रहेगा तो उसका साइन हम माइनस लेते हैं। तो अभी हम क्या लेंगे, ईस्ट में है तो अभी अपन क्या लेंगे, इसका साइन प्लस लेंगे, ठीक है। मैग्नेटिक बेयरिंग दे ही रखा है इन्होंने, इक्यासी डिग्री बीस मिनट प्लस डेक्लाइनेशन, डेक्लाइनेशन देखिए टू डिग्री। अभी एक काम और बाकी है इसमें, ये तो आंसर आ गया आपका फिलहाल, लेकिन अभी एक काम और बाकी है इसमें, ट्रू बेयरिंग आंसर तो आपको मिल गया, दिस इज द आंसर, ठीक है। इसको डायग्राम के हिसाब से भी हमें ड्रॉ करना आना चाहिए, डायग्राम का प्रैक्टिस जरूर करिए। और दूसरी बात, एक बात और बता देता हूं मैं, कंपास surveying में तीन चीजों का अगर आप ध्यान रखेंगे ना तो कभी भी क्वेश्चन, आ, कभी भी आपसे surveying में एरर्स नहीं होंगे। पहली चीज, कि हमेशा surveying, कंपास surveying आप ऐसी जगह पर करिए जो कि मेटेलिक चीज़ों से दूर हो। अगर मेटेलिक चीज़ है, कोई ऑब्स्टेकल है, तो जैसे मेटेलिक बिल्डिंग है, मेटेलिक चिमनी है, इस्पाती संरचनाओं से, यहाँ से रेलवे स्टेशन से, रेलवे लाइन से, या हमारे आसपास जो भी मेटेलिक चीज़ें उनसे हमें दूर करना है अपना कंपास सर्वेक्षण, वरना पहले ही आपका वर्क अफेक्टेड हो जाएगा। दूसरा काम ये है कि आपको जो मैग्नेटिक निडल होती है उसको जो है मैग्नेटिक निडल को जो है उसका जो निडल होता है उसको जब आप एक जगह से दूसरी जगह उठा के ले जाते हो तो उसको आपने क्या करना है कि उसको खिसका कर ऊपर कर देना है ब्रेक लीवर शिफ्ट लिफ्टिंग पिन से, ठीक है, ताकि उसका मैग्नेटिक इफेक्ट सेफ रहे, ठीक है। अक्सर ये आप मिस्टेक कर देते हो, ये दो मिस्टेक्स आप अक्सर कर देते हो, ठीक है। और जो है तीसरी आ, तीसरा ये है कि आपको जितने भी आप जैसा बताया गया कंपास सर्वे में सर्वेक्षण रेखाएं जितनी ज़्यादा से ज़्यादा लंबी लेंगे, लॉन्ग सर्वेक्षण रेखाएं लेंगे और टर्न कम लेंगे आप। ये नहीं कि छोटी छोटी सर्वेक्षण रेखा है फिर बार बार टर्न पे टर्न लेते जा रहे हो, टर्न पे टर्न लेते जा रहे हो, तो वहां पे एरर्स बहुत ज़्यादा हो जाएंगी। अगर इन तीन चीज़ों का आप ध्यान रखते हैं तो surveying में, कंपास surveying में एरर्स आपसे बहुत ही कम हो जाएंगे। फिर बस आपको चौथी चीज़ बस ये ध्यान देना, जो भी आपको ऑब्जर्वेशन लेना है सही से ऑब्जर्वेशन लेना है, रीडिंग सही से लेनी है, बस हो गया काम अपना, ठीक है। तो इन तीन चीज़ों का बहुत विशेष ध्यान रखिए जिससे एरर्स काफ़ी हद तक मिनिमाइज हो जाएंगे, ठीक। तो अपन अब देखिए इसको मैं डायग्राम पे ड्रॉ करने जा रहा हूँ, ठीक है। डायग्राम पे भी ड्रॉ इसको करना चाहिए हम लोगों को। जैसे मान लीजिए अभी हमारे हमारा ये ट्रू मेरिडियन हो गया, ठीक, ये हमारा ट्रू मेरिडियन हो गया ना। अभी देखो यार ट्रू मेरिडियन के बाद ये क्या है ना, हमारा ये जो गिवन है ये fore bearing है और ये magnetic bearing है, fore bearing and magnetic bearing, ठीक। तो यहाँ पर ये इसको अपन लोग ट्रू मेरिडियन मान लेते हैं, ठीक है, है ना। और डेक्लाइनेशन कह रहे हैं भाई टू डिग्री ईस्ट है, मतलब अपन लोगों का magnetic meridian two degree east में भाग गया, ये इधर भाग गया, ये ये ठीक है, ये मैग्नेटिक मेरिडियन भाग गया इधर। अब इसको कंट्रोल करना पड़ेगा ना। अब जो हमारी सर्वेक्षण रेखा है वो मैग्नेटिक मेरिडियन के साथ इक्यासी डिग्री बीस मिनट का कोण बना रही है, और इसको ओ नहीं करता हूँ, उसको मुझे ए करना पड़ेगा, ठीक है, इसको मुझे ए करना पड़ेगा। तो ये हो गया अपन का ए, अब ये हो गया बी, अब ये हो गया इक्यासी डिग्री बीस मिनट, क्या हो गया, fore bearing of survey line A B, ठीक है, सर्वे लाइन ए बी, ठीक है ना, A B survey line, okay.
इतना क्लियर है? तो अब हमें क्या चाहिए? देखिए डायग्राम से भी और फार्मूला दोनों चीज़ें फिट बैठ रही हैं। फार्मूले से भी आपका तिरासी आ रहा है और आपको ट्रू बेयरिंग चाहिए। ट्रू बेयरिंग के लिए हमें इतना चाहिए, यानी कि जो डिक्लाइनेशन है दो डिग्री का, हमें इसको ऐड करना पड़ेगा, तभी तो हम पहुंचेंगे। तो इसीलिए तो यहाँ पे ऐड किया है, क्योंकि ये एग्जिस्ट कर रहा है इसी से, ठीक है। तो इस तरह से आप, जो है आपको क्लियर है magnetic declination. इसके बाद अब हम नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट सेशन पर, अपने नेक्स्ट लेक्चर पर हम लोग का टॉपिक होगा लोकल अट्रैक्शन। इसी तरह से अगर मान लीजिए टू डिग्री वेस्ट में भी डिक्लाइनेशन ज़्यादा, चलिए मैं एक जो छोटा सा और एग्जांपल ले लेता हूँ टू डिग्री वेस्ट का। अगर declination, declination is, declination is two degree west, अभी अपन लोग अगर टू डिग्री वेस्ट का ले लेंगे ना तो देखिए क्या होगा। टू डिग्री वेस्ट में डियर क्या है ना कि फिगर चेंज हो जाएगा तुरंत। नॉर्थ ये हो गया अपन लोग का ट्रू मेरिडियन, ठीक है, और ये जो है अभी क्या हमारा मैग्नेटिक मेरिडियन टू डिग्री वेस्ट भाग गया है, मैग्नेटिक मेरिडियन टू नॉर्थ से टू डिग्री वेस्ट भाग गया, तो अब ये इधर आ गया। कह रहा था ना मैं कि ये भागता रहता है इधर उधर, इसका कोई भरोसा नहीं है, ठीक। तो अब ये टू डिग्री वेस्ट में आ गया डियर, कितना आ गया टू डिग्री वेस्ट में। अभी हमारी सर्वेक्षण रेखा ए बी ये हमारी इसके साथ कोण बना रही है इक्यासी डिग्री बीस मिनट। अब ये टू डिग्री, अभी हमें ये ट्रू बियरिंग चाहिए, तो अभी ये हमें कैसे मिलेगा, अभी उल्टा करना पड़ेगा हमें, हमें अब सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ देखिए डियर ट्रू बियरिंग क्या हो जाएगा, क्योंकि वेस्ट में है तो फार्मूले से भी और देखिए डायग्राम से भी पता चल रहा है, ये तभी मिलेगा जब टोटल में से हम इतना सब्ट्रैक्ट करेंगे, यानी कि मैग्नेटिक बेयरिंग में से, ठीक है, हम डिक्लाइनेशन सब्ट्रैक्ट कर देंगे। तो मैग्नेटिक बेयरिंग अपन का कितना था इक्यासी, सॉरी पहले फार्मूला लिख लेते हैं ना, magnetic bearing minus declination, okay ना, ठीक है। अब यहाँ पर जो है मैग्नेटिक बेयरिंग कितना था इक्यासी डिग्री बीस मिनट, ठीक है, माइनस डेक्लाइनेशन टू डिग्री। अभी यार इक्यासी सब्ट्रैक्ट, इक्यासी में से दो सब्ट्रैक्ट करो कितना आएगा seventy nine, seventy nine degree twenty minute. This is the true bearing. ये आपका क्या हो गया true bearing, this is the answer, ठीक है। तो आई थिंक मेरे ख्याल से चीज़ें क्लियर होंगी आपको, ठीक है। और अब आज ये आपका magnetic declination टॉपिक यहाँ पर कंप्लीट हो गया है। इस पर रिगार्डिंग, इस पर बेस्ड जो भी क्वेश्चन न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स हैं, प्रॉब्लम्स हैं आप उनको प्रैक्टिस करिए, because practice makes a man perfect. और अब हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट सेक्शन, नेक्स्ट सेशन में, नेक्स्ट लेक्चर में लेकर local attraction. Okay, thank you everyone, thank you so much.